नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube Channel Yatri Suvidha में। आज के इस वीडियो में जानेंगे कि ट्रेन में S U B side upper berth kaise book करते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और इसमें हमें टाइप करना है IRCTC। अब हमें इसे ओपन करना है। अब जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर IRCTC की Website ओपन हो गई है। अब हमें इसे लॉगिन करना है, तो चलिए इसे लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद अब हमें यहाँ पर ट्रेन को सर्च करना है, तो चलिए यहाँ पर हम एक ट्रेन को सर्च कर लेते हैं। अब जैसा कि यहाँ पर ट्रेन्स की लिस्ट ओपन हो गई है, अब हम एक ट्रेन को सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर एक ट्रेन शो हो रही है जो कि है लखनऊ मेल स्पेशल ट्रेन। तो चलिए इसमें स्लीपर क्लास पर क्लिक करते हैं। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बुक नाउ का ऑप्शन दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। बुक नाउ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होता है। आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर ट्रेन की डिटेल्स शो हो रही हैं और इसके नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर पैसेंजर की डिटेल्स फिल करने के लिए कह रहा है। दोस्तों, इसमें आप एक ऑप्शन देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा है नो प्रेफरेंस। ट्रेन में S U B side upper berth को बुक करने के लिए आपको यहाँ पर नो प्रेफरेंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाता है। S U B side upper berth को बुक करने के लिए आपको साइड अपर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आपको सभी डिटेल्स को फिल करना है और अपनी टिकट को बुक करना है। अब अगर ट्रेन में S U B side upper berth available होगी तो वो आपको दे दी जाती है। तो इस तरह से आप भी आसानी से ट्रेन में S U B side upper berth को बुक कर सकते हैं। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।